तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम chinh sambandhit सूत्र सीखेंगे। चूँकि आपको math पढ़ना है ना, तो chinh sambandhit सूत्र सीखना आपके लिए काफ़ी आवश्यक है, अति आवश्यक है। और इसको सीखने के बाद ही लोग math पढ़ते हैं और बहुत लोग math पढ़ते हैं लेकिन कन्फ्यूजन में रहते हैं कि किसी भी chinh ka Guna करने पर क्या होगा, माइनस का गुना करेंगे माइनस में तो क्या होगा, प्लस का गुना करेंगे प्लस में तो क्या होगा, और माइनस का गुना करेंगे प्लस में तो क्या होगा, और प्लस का गुना करेंगे माइनस में तो क्या होगा। तो आज की इस वीडियो में आपको सारा डाउट क्लियर होगा। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या है। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, इस माइनस का अगर गुना करना हो माइनस में तो माइनस माइनस होता है प्लस। क्या होता है? माइनस माइनस होता है प्लस, यानी यहाँ पर आपका होगा प्लस। जैसे कि यहाँ पर देखिए, जब माइनस दो का गुना करेंगे माइनस तीन में तो दो तीन का होगा छः, और माइनस का गुना माइनस में करेंगे तो प्लस हो जाएगा, यानी प्लस का छः यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा। अब देखिए वहीं पर क्या है, प्लस का गुना करेंगे प्लस में तो प्लस प्लस होता है प्लस, प्लस का गुना करेंगे प्लस में तो प्लस प्लस होता है आपका प्लस। अब देखिए यहाँ पर क्या है प्लस और यहाँ पर क्या है प्लस, तो जब प्लस यहाँ पर लिखेंगे प्लस दो का गुना करेंगे, प्लस दो नहीं लिखा जाता है। देखिए किसी भी संख्या के पहले कोई भी चिन्ह है ना प्लस छिपा रहता है, तो प्लस दो का गुना करेंगे चार में, यानी प्लस चार में ही, तो दो चौका हो जाएगा आपका आठ, जो कि प्लस में होगा, चूँकि प्लस प्लस होता है प्लस, समझ रहे हैं ना। अब देखिए उसके बाद क्या है, माइनस का गुना करना है प्लस में, तो देखिए माइनस प्लस होता है माइनस, माइनस प्लस होता है माइनस। देखिए यहाँ पर हम लिख देते हैं माइनस। अब देखिए यहाँ पर समझिए, जब माइनस चार का गुना करेंगे प्लस तीन में, तो देखिए माइनस का गुना करेंगे प्लस में तो माइनस प्लस होगा माइनस, यानी बराबर में क्या होगा माइनस। अब देखिए चार का गुना करेंगे तीन में तो चार तीन बारह, यानी माइनस चार का गुना करेंगे तीन में या प्लस तीन में तो आपका माइनस का बारह हो जाएगा। अब देखिए हमारा अंतिम क्या है, तो प्लस का गुना करेंगे माइनस में, तो जब प्लस का गुना करेंगे माइनस में ना तो आपका होगा माइनस, प्लस का गुना करेंगे माइनस में तो क्या होगा माइनस। अब देखिए नियम यह भी होता है कि अगर कोई संख्या को हम जोड़ते हैं और प्लस और माइनस वाले संख्याएं हों तो जोड़ने के पश्चात जो बड़ा संख्या के पहले जो चिन्ह रहता है ना वही चिन्ह हम लगा देते हैं। जैसे यहाँ पर देखिए प्लस का चौदह में से घटाना है दो, तो चौदह में से घटाएंगे दो तो आपका हो जाएगा यहाँ पर बारह। चिन्ह किसका रहेगा, जो बड़ा संख्या के पहले जो चिन्ह है ना यही चिन्ह यहाँ पर आएगा, तो प्लस का चिन्ह नहीं लिखा जाता है या प्लस का चिन्ह लिख दो समझाने के लिए। अब देखिए दूसरा क्या है, यहाँ पर प्लस का तीन और इसमें से घटाना है चौबीस, तो क्या होगा, तो तीन में से चौबीस तो घटेगा नहीं लेकिन घटेगा। देखिए चौबीस में से तीन घटा देंगे तो क्या हो जाएगा आपका इक्कीस, और इस बड़ी संख्या के पहले क्या है माइनस का चिन्ह है, तो हम यहाँ पर माइनस का चिन्ह लगा देंगे, इन माइनस इक्कीस आपका आंसर हो जाएगा। तो अब देखिए इसको समझिए, प्लस का गुना करेंगे माइनस में तो माइनस होगा। अब देखिए यहाँ पर प्लस चालीस का जब मल्टीप्लाई करेंगे माइनस का दो में तो चालीस दूनी के हो जाएगा आपका अस्सी, और प्लस माइनस होता है माइनस, तो यानी यहाँ पर आपका माइनस का अस्सी हो जाएगा। समझ रहे हैं ना, ये गुना करने पर। अगर जोड़ेंगे तो यहाँ पर देखिए, जब प्लस चालीस में जोड़ेंगे माइनस का दो तो कितना होगा, देखिए प्लस चालीस है तो प्लस चालीस लिखेंगे, प्लस का गुना करेंगे इस माइनस में तो माइनस प्लस माइनस, और यहाँ पर क्या है दो, अब चालीस में से दो घटाएंगे तो यहाँ पर आपका अड़तीस आएगा। और इसी तरीका से आपको चिन्ह संबंधित जो भी क्वेश्चन होगा आपको सॉल्व करना है। तो अगर आप कहेंगे तो जोड़ने या घटाने पर भी एक वीडियो बना दूंगा। ये था हमारा गुना करने पर परिणाम क्या होगा, यह प्राप्त करना था। तो I hope कि chinh sambandhit sutra आपको याद हो जाएगा। सिर्फ आपको माइनस का गुना करेंगे माइनस में तो प्लस, प्लस का गुना करेंगे प्लस में तो प्लस, माइनस प्लस माइनस और प्लस माइनस आपका हो जाएगा माइनस। ये होता है गुना करने पर। तो I hope कि आपको सारा प्रक्रिया समझ में आ गया होगा। तो अगर यह वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आपको नए वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आपके जो भी math की तैयारी हमेशा चलती रहे और आपका math काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो जाए।